हेलो स्टूडेंट्स, आपके अपने यूट्यूब चैनल totales Accountancy पर एक बार फिर स्वागत है। और आज इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Fund Flow Statement. जी हाँ, हमारा चल रहा है फंड flow का चैप्टर, जिसमें कि हम लोगों ने अभी तक मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट को डिस्कस किया है टू पार्ट्स के अंदर। ठीक है, इस टॉपिक पर टू लेक्चर ऑलरेडी हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं और आज ये हमारा थर्ड लेक्चर है। तो थर्ड लेक्चर में हम लोग आज पूरा कंप्लीट करेंगे। तो देखिए, आज हम लोग जो डिस्कस करने वाले हैं वो करेंगे Fund Flow Statement. ठीक है, हमारा चैप्टर है फंड flow और हम लोग डिस्कस करेंगे Fund Flow Statement. तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या है। हर एक इम्पोर्टेंट जो पॉइंट है, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से एग्जाम में हंड्रेड परसेंट चांसेस हैं आने के, वही मैं इस वीडियो के अंदर डिस्कस करूंगा आप लोगों के साथ में पॉइंट। तो सिर्फ आपकी जो ड्यूटी बनती है वो ये बनती है कि जो भी मैं आप लोगों को पॉइंट बताऊं वो सिर्फ आपको नोट डाउन कर लेना है। ठीक है, अगर आप लोग हर पॉइंट को नोट डाउन करेंगे तो एग्ज़ाम में कोई भी एमसीक्यू ऐसा नहीं होगा जो आपसे ना हो। ठीक है, इसकी गारंटी मैं आपको लोगों को दे सकता हूँ। Fund Flow Statement, देखिए सबसे पहले हम लोग क्या बनाते हैं, schedule of change in working capital. ठीक है, पहले नंबर पे क्या बनाएंगे, schedule of change in working capital, जो कि मैंने आपको पार्ट टू के अंदर ऑलरेडी बता चुका हूँ। ठीक है, उसके बाद क्या बनाते हैं हम लोग, उसके बाद बनाते हैं fund flow statement. This statement consist of two part. ठीक है, जो अपना ये Fund Flow Statement है, अगर आपसे पूछे कि इसमें कितने पार्ट हैं तो आपको बताने कि इसके अंदर दो पार्ट हैं। कितने पार्ट हैं, टू। कोई पूछे आपसे कि भाई फर्स्ट वाला पार्ट कौन सा है, तो आपको बताना है source of fund and second part क्या है, एप्लीकेशन या फिर यूज ऑफ फंड। तो इतनी बात आप लोगों को बिल्कुल क्लियर हो चुकी है क्या कि जो Fund Flow Statement है वो टू पार्ट्स में डिवाइड है। फर्स्ट पार्ट क्या है, सोर्स ऑफ फंड, और उसके बाद है एप्लीकेशन ऑफ फंड, जो कि हमारा सेकंड पार्ट है। अब आप लोगों को ये पॉइंट नोट कर लेने हैं कि हमारे जो सोर्सेस ऑफ फंड है, सोर्स का मीनिंग होता है कि पैसा कहाँ से आ रहा है, हर एक पॉइंट जहाँ से पैसा आ रहा है। जैसे मैंने कोई अपनी प्रॉपर्टी को सेल कर दिया, आप लोग बताइएगा कि अगर मैं अपनी फिक्स असेट्स को सेल कर दूं तो इनफ्लो होगा कैश का कि आउटफ्लो होगा, तो आप लोग बताएंगे कि इनफ्लो होगा, तो इसलिए मैं कहूँगा कि ये सोर्स ऑफ फंड है। ठीक है, जहाँ से भी पैसा आएगा आप लोग उसे सोर्स ऑफ फंड कहेंगे। The transaction which result in inflow of fund, यानी कि हर एक वो ट्रांजेक्शन जिसका रिजल्ट क्या हो, इनफ्लो ऑफ फंड हो, यानी पैसा आए, तो हम लोग उसे क्या कहेंगे, are called source of fund. तो यहाँ पे आपके सामने कुछ ऐसे पॉइंट हैं जिनके अंदर ये बताया गया और ये एग्जाम्पल्स हैं कि आप लोग जैसे कि अगर एग्जाम में आ जाए कि चार ऑप्शन दे के रखेगा और आपसे पूछे कि इसमें से सोर्स ऑफ फंड कौन सा है, तो आप लोग पहचान लेंगे। तो इन पॉइंटों को समझिएगा। देखिए फंड रिसीव, अगर फंड रिसीव हो रहा है तो ये भी क्या है, सोर्स ऑफ फंड है। शेयर्स जो capital है वो इंक्रीज हो रही है, यानी कि हमने शेयर इशू करे होंगे तो हमारे पास पैसा आया होगा। उसके बाद रिसिप्ट, रिसिप्ट या increase in long term loan, मैंने लोन ले लिया तो ये क्या है, ये भी सोर्स ऑफ फंड है, जहाँ से भी पैसा आ रहा है सोर्स ऑफ फंड है। उसके बाद sale of fix assets, non trading receipt और डिक्रीज इन working capital. देखिए जो ये लास्ट वाला पॉइंट है इस पर स्टार लगा के रखिएगा, अगर एग्जाम के अंदर आ जाए सोर्स ऑफ फंड और वहाँ पे दे के रखे डिक्रीज इन working capital, ये स्पेशल पॉइंट होता है, ठीक है, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है लास्ट वाला, डिक्रीज इन working capital क्या है, सोर्स ऑफ फंड में आएगा। तो ये थे कुछ पॉइंट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है सोर्स ऑफ फंड के। अब हम लोग बात करेंगे कि जो अपना Fund Flow Statement है उसका जो सेकंड पार्ट है जिसे हम लोग कहते हैं एप्लीकेशन ऑफ फंड, उसमें कौन-कौन से पॉइंट आएंगे। तो देखिएगा यहाँ पर एप्लीकेशन ऑफ फंड में क्या आएगा, following item are show in the application of fund. Number एक, एप्लीकेशन का मीनिंग होता है पैसे का यूज़ करना, यानी कि जब हमारे पास से पैसा जाएगा तो हम लोग क्या कहेंगे उसे, एप्लीकेशन ऑफ फंड। यानी फंड अगर लॉस्ट हो रहा है बिजनेस के अंदर, कोई लॉस हो जा रहा है। परचेज ऑफ फिक्स असेट्स, अगर मैं फिक्स असेट्स को परचेज कर लूँ तो मेरे पास पैसा आएगा कि जाएगा, तो आप लोग कहेंगे कि पैसा जाएगा। जब पैसा जाएगा तो इसे आप लोग क्या कहेंगे, एप्लीकेशन ऑफ फंड। देखिए मेरे पास शेयर थे या फिर मेरे पास डिबेंचर है, लोन है, उनकी मैंने क्या कर दी, रिडम्पशन। रिडम्पशन का मतलब रीपेमेंट। अगर मैंने आपसे लोन लिया हुआ और वापस कर दूं तो ये क्या है, एप्लीकेशन ऑफ फंड। उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि जैसे पेमेंट ऑफ डिविडेंड, अगर कंपनी पेमेंट कर रही है डिविडेंड का तो भी क्या है ये application of fund. Payment of non trading expenses, increase in working capital. देखिए जो इंक्रीज इन working capital है आप लोगों को ध्यान रखना कि ये क्या है, एप्लीकेशन ऑफ फंड है, ठीक है, स्पेशल पॉइंट है, इसलिए मैं बार बार इसको रिपीट कर रहा हूँ आप लोगों के साथ में, ठीक है। तो मैंने दो चीज़ें बताई आज आपको कि सबसे पहले जो Fund Flow Statement है उसके टू पार्ट्स हैं, और सबसे पहला क्या है सोर्स और सेकंड क्या है एप्लीकेशन। तो यहाँ पे पैसे का आना और जाना देखना है और इंक्रीज और डिक्रीज देखना है working capital का। आई होप कि बिल्कुल आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। देखिए अब हम लोग जो डिस्कस करने वाले हैं वो डिस्कस करेंगे कि अपना जो फंड फ्लो है, फंड फ्रॉम ऑपरेशन है, उसे हम लोग कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे बताया गया है कि fund from operation can be calculated in the following two form. तो हम लोग सिर्फ और सिर्फ statement फॉर्म देखेंगे। देखिए इस फॉर्म को ना, इस फॉर्मेट को देखने के बाद आपको ये बातें पता चलेंगी कि कौन-कौन से ऐसे एक्सपेंसेस हैं जो नॉन कैश हैं और कौन से एक्सपेंसेस ऐसे हैं जो नॉन कैश के साथ नॉन ऑपरेटिंग है। तो सबसे पहले इस फॉर्मेट को आप लोग नोट डाउन कर लेंगे। सबसे पहले क्या लिखेंगे, जो भी हमें प्रॉफिट दे के रखता है, ठीक है, नेट प्रॉफिट फॉर the current year, जो भी करंट ईयर का प्रॉफिट है। देखिए इसमें हम लोग क्या करेंगे, ऐड करेंगे, प्लस करेंगे। क्या प्लस करेंगे, नॉन कैश आइटम। तो अब आप आज आप लोगों को वो बातें पता चलेंगी कि कौन कौन सी आइटम ऐसी हैं जो नॉन कैश है। नॉन कैश का मतलब उसमें कैश नहीं जाता, एक्सपेंस होगा लेकिन कैश नहीं जाएगा। जैसे सबसे इसमें सबसे पहला नाम आता है डेप्रिसिएशन का। किसका नाम आता है, डेप्रिसिएशन का। ये फॉर्मेट जो कि आप लोगों को बनाना बहुत ज़रूरी है, तो आप लोग ये फॉर्मेट बना लेंगे। और सबसे पहले क्या लिखेंगे, नॉन कैश में डेप्रिसिएशन, दूसरा लिखेंगे preliminary expenses, goodwill, patent, discount on issue of share और फिक्स असेट रिटर्न ऑफ। ठीक है, तो ये पॉइंट हैं जो हमारे नॉन कैश एक्सपेंसेस वाले आइटम हैं। उसके बाद हमारे इसमें प्लस होते हैं क्या, नॉन ऑपरेटिंग लॉस, जो ऐसे लॉस जो नॉन ऑपरेटिंग, जैसे सेल ऑन फिक्स असेट्स। तो ये पॉइंट आप लोगों को माइंड में रखने हैं। उसके बाद हम लोग क्या लिखेंगे फॉर्मेट के अंदर, हम लोग लिखेंगे अप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट की जो प्रॉफिट है उसका डिस्ट्रीब्यूशन होगा। तो ये पॉइंट आप लोग नोट डाउन कर लेना, ये फॉर्मेट था। ठीक है, तो ये फॉर्मेट है। तो इस तरह से हमारा क्या निकल जाएगा, फंड फ्रॉम ऑपरेशन निकल जाएगा। तो I hope कि आप लोगों को फॉर्मेट बिल्कुल क्लियर हो गया। अभी आप लोगों ने देखा कि हमने जब वीडियो स्टार्ट हुई थी सबसे पहले Fund Flow Statement के बारे में डिस्कशन किया था। तो अब हम लोग क्या है कि उसका फॉर्मेट चेक करेंगे कि उसका जो फॉर्मेट है वो किस टाइप का है और कैसे बनेगा। ठीक है, एग्जाम में देखो बनाना तो है नहीं है ना, बनाने के लिए आएगा आपको, तो सिर्फ ये ध्यान रखना है कि कौन सी आइटम कौन सी साइड जानी है। ठीक है, आपसे जो बस इतनी उम्मीद करी जाएगी, आपके एग्जामिनर ये एक्सपेक्टेशन करेगा कि आखिरकार कौन सी आइटम किस साइड जानी है, आप ये बता दो। ठीक है, तो आप लोगों को ध्यान रखना है। देखिए कि सबसे पहले कितनी साइड है, टू साइड्स हैं। ठीक है, ये अपना Fund Flow Statement का फॉर्मेट है, source of fund and application of fund. तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, फंड फ्रॉम ऑपरेशन। अगर प्रॉफिट हो रहा है, अगर लॉस हो रहा है तो लॉस, ट्रेडिंग लॉस या फंड लॉस्ट इन ऑपरेशन। ठीक है, तो देखिए अगर एग्जाम में पूछा जाए कि हमें ट्रेडिंग प्रॉफिट हुआ है तो किस साइड में मेंशन होगा, तो आप लोग बता देना सोर्स ऑफ फंड में, और अगर लॉस हो रहा है तो एप्लीकेशन ऑफ फंड में। देखिए अब उसके बाद वही आइटम है, वही चीज़ें हैं जो हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि सोर्स में क्या होता है, जैसे issue of share, issue of debenture, receipt of long term, sale of non current assets, non trading receipt. ठीक, तो ये सब किसमें आएंगी, सोर्स ऑफ एप्लीकेशन में आएंगी। और एप्लीकेशन में क्या आएगा, ठीक है, एप्लीकेशन ये तो सोर्स था फंड का, और ये है राइट साइड में रिडम्पशन। देखिए यहाँ पे क्या है कि हम लोग एप्लीकेशन कर रहे हैं, यूज़ कर रहे हैं, लोन वापस कर दिया, रिडम्पशन कर दिया, परचेज कर लिया, फिक्स असेट्स को, नॉन ट्रेडिंग पेमेंट है, टैक्स पेड है। अब जो लास्ट की दो आइटम हैं वो बहुत अच्छे ध्यान रखनी है आप लोगों को, ये अक्सर एग्जाम में मैं बार बार कह रहा हूँ कि आ जाती हैं इंक्रीज़ और डिक्रीज़। ठीक है, ये इधर इंक्रीज़ है, इधर डिक्रीज़ है, तो आप लोगों को ध्यान रखना कि जो डिक्रीज इन working capital है वो किस साइड में आएगा, तो किस साइड में आएगा वो आप लोग देख सकते हैं वो आएगा सोर्स, ठीक है। और अगर इंक्रीज है तो एप्लीकेशन ऑफ फंड में। तो आई होप कि आपको इतना फॉर्मेट तो बिल्कुल क्लियर हो ही गया होगा कि आखिरकार ये हमें जो फॉर्मेट है वो किस तरह से मेंशन। तो आई होप जितना इस, इस वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया आप लोग नोट डाउन कर लेना, और यही पॉइंट है जो एग्जाम के अंदर आएंगे। बस एक पार्ट और है, पार्ट फोर बनेगा इसका, और पार्ट फोर में हम लोग एमसीक्यू डिस्कस करेंगे, और एमसीक्यू करते ही हमारा जो चैप्टर है पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो आप लोग कोई भी मॉडल पेपर लें, कहीं से भी कोई भी एमसीक्यू लगाएं, सारे एमसीक्यू तीन जो वीडियो हुई हैं हमारी कंप्लीट थ्री पार्ट्स में, वो सब उन्हें पढ़ने के बाद, नोट डाउन करने के बाद आप लोग कहीं से भी कोई भी एमसीक्यू आ जाए बड़े आराम से कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, नई वीडियो में एमसीक्यू के साथ फिर मिलेंगे, ठीक है। Thanks for watching.